हेलो बच्चों, स्टार्ट करते हैं आज lecture number seven, excretory product and their elimination. Topic है micturition. What is the micturition? The process to release urine. ठीक है, जो यूरिन हमारे बॉडी के अंदर बनी है, इस यूरिन को बाहर निकालने का जो प्रोसेस होता है उसी प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, micturition बोलते हैं। ठीक है, अब कह रहा है कि जो यूरिन है इसे कौन बना रहा है, नेफ्रॉन बना रहा है। तो नेफ्रॉन में जो यूरिन बनती है ना, वो यूरेटर, यूरेटर से होते हुए कहाँ पे आती है, अल्टीमेटली फाइनली कहाँ पे आ जाएगी, हमारे यूरिनरी ब्लैडर में आ जाएगी। ठीक है, ये कहाँ पे आएगी, हमारे यूरिनरी ब्लैडर के अंदर आएगी। अब कह रहा है कि जब ये हमारे यूरिनरी ब्लैडर के अंदर आ जाएगी तो यूरिनरी ब्लैडर के अंदर, ठीक है, ओके, आइए देखें ये कहाँ पे आ गई, हमारे यूरिनरी ब्लैडर के अंदर यूरिन आई। जब यूरिनरी ब्लैडर के अंदर यूरिन आएगी तो ये यूरिनरी ब्लैडर क्या होगा तुम्हारा, फैलने लगेगा। यूरिनरी ब्लैडर क्या होगा तुम्हारा, फैलेगा। जैसे जैसे इसके अंदर यूरिन भरेगी ये यूरिनरी ब्लैडर क्या होगा तुम्हारा, फैलेगा। तो कह रहा है ये जो यूरिनरी ब्लैडर की जो वॉल होती है ना, इसमें क्या होते हैं, कुछ रिसेप्टर लगे होते हैं। ठीक है, कुछ रिसेप्टर लगे होते हैं जिसे हम क्या बोलते हैं, strech receptor. क्या बोलते हैं, strech receptor. तो जब ये यूरिनरी ब्लैडर फैलेगा तो इसकी वॉल में जो strech receptor लगे हुए हैं ये क्या होंगे, एक्टिवेट हो जाएंगे। और ये एक्टिवेट होंगे तो ये क्या करेंगे, सिग्नल भेजेंगे किसको, हमारे ब्रेन को। ठीक है, या हमारे ब्रेन को क्या करेंगे, सिग्नल भेज देंगे कि मालिक यूरिनरी ब्लैडर अब हमारा फिल हो गया है, आप यूरिन यहाँ से निकाल लीजिए। तो कह रहे हैं कि जब ब्रेन के पास ये सिग्नल जाएगा तो ब्रेन क्या करेगा, मोटर न्यूरॉन द्वारा, मोटर न्यूरॉन द्वारा क्या करेगा, सिग्नल भेजेगा। एक सिग्नल ये भेजेगा हमारे आ, आ, हम, आ, हमारे यूरिनरी ब्लैडर को। ठीक है, यूरिनरी ब्लैडर की जो स्मूथ मसल है उसके पास एक सिग्नल आएगा कि आप क्या करो, कॉन्ट्रैक्ट हो, आप क्या करो, कॉन्ट्रैक्ट करो। और ये दूसरा सिग्नल भेजेगा इस यूरेथ्रा के पास। ठीक है, क्योंकि हमारा जो ये, ये, ये यूरेथ्रा होता है ना, यहाँ पे एक स्फिंक्टर लगा होता है जिसे हम क्या बोलते हैं, यूरेथ्रल स्फिंक्टर। और ये यूरेथ्रल स्फिंक्टर इस रास्ते को क्या करता है, दबा के रखता है। ठीक है, दबा के रखता है। तो ब्रेन क्या करेगा, मोटर न्यूरॉन द्वारा एक सिग्नल किसको किसको भेजेगा, यूरिनरी ब्लैडर की स्मूथ मसल को भेजेगा कि आप क्या करो, कॉन्ट्रैक्ट करो। और दूसरा ये भेजेगा यूरेथ्रल स्फिंक्टर को कि आप क्या करो, रिलैक्स करो, आप क्या करो, रिलैक्स करो। तो ये जब रिलैक्स होगा तो ये क्या होगा, तुम्हारा जो रास्ता ये दबाया हुआ था ये ये रास्ता क्या हो जाएगा, खुल जाएगा। और ये जो यूरिनरी ब्लैडर है ये ये क्या होगा, तुम्हारा कॉन्ट्रैक्ट करेगा और यहाँ से हमारी यूरिन क्या करेगी, पास कर जाएगी। यूरिन क्या करेगी, पास कर जाएगी। तो ये यूरिन जो पास कर रही है इस प्रोसेस को क्या कहते हैं, micturition कहते हैं। और ये जो पूरा है इसे हम क्या बोलते हैं, micturition रिफ्लेक्स बोलते हैं। इसे क्या बोला जाता है, micturition रिफ्लेक्स। तो ये बताओ, ये जब हम चाहेंगे तभी यूरिन बॉडी से बाहर निकलती है या ऐसे ही बैठे बैठे अभी तुम्हारी यूरिन निकलेगी? ऐसा तो होता नहीं है कि तुम बैठे हो और बैठे बैठे तुम्हारी यूरिन निकल जाए, ऐसा नहीं होता है। जब हम चाहते हैं तभी होता है। इसका मतलब कि जो micturition का प्रोसेस होता है ये कैसा होता है, हमारा वॉलेंट्री प्रोसेस होता है। कैसा होता है, वॉलेंट्री प्रोसेस होता है। ठीक है, अब कह रहा है कि जब यहाँ से यूरिन, यहाँ से जो यूरिन निकलती है पर डे, पर डे कितनी निकलती है, एक से डेढ़ लीटर। कितनी निकलती है, एक से डेढ़ लीटर यूरिन निकलती है। और इस यूरिन का जो पीएच होता है ना, वो कैसा होता है, सिक्स होता है। पीएच कितना होता है, सिक्स होता है। और इस एक से डेढ़ लीटर यूरिन के अंदर जो यूरिया के अमाउंट होता है वो कितना होता है, पच्चीस से तीस ग्राम, ठीक है। यानी एक से डेढ़ लीटर जो जो यूरिन निकल रहा है उसके अंदर यूरिया का अमाउंट कितना होता है, पच्चीस से तीस ग्राम होता है। और इस यूरिन का पीएच कितना होता है, सिक्स होता है। पीएच कितना होता है, सिक्स होता है। ये बताओ यूरिन किस कलर की होती है, यूरिन जो होती है ये कैसी होती है, येलो कलर की होती है। कैसी होती है यूरिन, कैसी होती है हमारी, येलो कलर की होती है, ठीक है। अब कह रहा है कि यूरिन की एनालिसिस की जाती है, ठीक है। यूरिन की क्या की जाती है, एनालिसिस की जाती है, किसके लिए, क्लिनिकल डायग्नोसिस के लिए, यानी बीमारियों का पता करने के लिए कि अगर हमारे मेटाबॉलिक रिएक्शन, जो हमारी मेटाबॉलिक रिएक्शन है, अगर मेटाबॉलिक रिएक्शन के अंदर कुछ प्रॉब्लम हो गई तो उसके लिए भी हम क्या करते हैं, यूरिन टेस्ट कराते हैं। या अगर हमारे किडनी सही तरीके से काम नहीं कर रही है तो उसके लिए भी क्या किया जाता है, यूरिन का टेस्ट कराया जाता है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर हमारे यूरिन के अंदर ग्लूकोज, ठीक है, अगर हमारे यूरिन के अंदर ग्लूकोज हो जाए तो उसे हम क्या बोलते हैं, ऐसी बीमारी को क्या बोला जाता है, ग्लाइको ग्लाइकोसूरिया, क्या बोलते हैं, ग्लाइकोसूरिया। या अगर कीटोन बॉडी, ठीक है, कीटोन कीटोन बॉडी, अगर यूरिन के अंदर कीटोन बॉडी का अमाउंट बढ़ जाए तो इसे हम क्या बोलते हैं, कीटोनूरिया, क्या बोला जाता है, कीटो सॉरी कीटोनूरिया, ठीक है, इसे क्या बोलते हैं, कीटोनूरिया। तो ग्लाइकोसूरिया या कीटोनूरिया ये दोनों इंडिकेट करते हैं किसको, डायबिटीज़ को। किसको इंडिकेट करते हैं, डायबिटीज़ को इंडिकेट करते हैं। ओके, आई होप इतना समझ में आ गया होगा। आप इसे एक बार एनसीईआरटी से देख लीजिएगा। Okay, bye.